नमस्कार, हेलो, स्वागत है आपका हमारे अपने स्टडी चैनल deepeducation में। और हम स्टार्ट कर रहे हैं जीएस के क्वेश्चंस की आगे की सीरीज। और जो लोग चैनल पे नए हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और जिन्होंने जिन्हें AMD की बुक्स चाहिए थी वो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में लिंक पे जाके वहाँ से परचेज कर सकते हैं। और तो हम चलते हैं आगे के वीडियो पे अपने। फर्स्ट क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, India's foreign exchange reserves decline 5.219 billion dollar in the week ended on 16 September 2022 to stand at 545.652 billion dollar. In uh, which agency is the custodian of India's foreign exchange reserve? इस लाइन को ध्यान में रखना है। हिंदी में पढ़ लेते हैं। 16 सितंबर 2022 को समाप्त हुए सप्ताह में भारत का विदेशी मुद्रा भंडार 5.219 बिलियन डॉलर से घटकर 545.652 बिलियन डॉलर हो गया। सो, कौन सी एजेंसी, मेन क्वेश्चन हमारा ये है, कौन सी एजेंसी भारत के, ये के लिखा हुआ है, के विदेशी मुद्रा भंडार की संरक्षक है? ऑप्शंस हैं सेबी, आईआरडीआई, आरबीआई या डब्ल्यूटीओ। ऑप्शंस हैं, थोड़ा ध्यान लगाइए, दिमाग लगाइए, सोचिए। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी आरबीआई। आरबीआई जो होता है विदेशी मुद्रा भंडार उसका संरक्षक होता है। जो हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व होता है वो आरबीआई के पास सुरक्षित होता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। The Booker Prize winner and the author of best selling Wolf Hall trilogy passed away recently. Hindi में देखते हैं, हाल ही में बुकर पुरस्कार विजेता और सबसे अधिक बिकने वाली वुल्फ हॉल ट्रिलॉजी की लेखिका डैश का निधन हो गया। यानी कौन सी लेखिका है जिनका निधन हुआ है? ऑप्शंस हैं डगलस स्टुअर्ट, ऑप्शन बी है मार्गरेट एटवुड, फिर है डैम हिलेरी मेंटल या इलेनोर कैटन। क्या होना चाहिए आंसर? इसका सही उत्तर है option C Dame Hilary Mantel. ये जो थी इनका 70 वर्ष की आयु में निधन हो गया है।
ठीक है, अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है question number three, who has been appointed as director of AIIMS Delhi in September 2022? सितंबर 2022 में एम्स दिल्ली के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शंस हैं doctor Randeep Guleria, doctor M Srinivas, doctor Neena Khanna या फिर डी के शर्मा। क्या होना चाहिए सही उत्तर? सो, इसका सही उत्तर है option B, doctor M Srinivas. ये एम्स के निदेशक के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है। अब आपको बताना है एम्स का पूरा नाम क्या है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। Who among the following was unanimously elected as Hockey India President on 23rd September 2022? निम्नलिखित में से किसे 23 सितंबर 2022 को सर्वसम्मति से हॉकी इंडिया का अध्यक्ष चुना गया है? ऑप्शंस हैं संदीप सिंह, चित्रांशी रावत, रानी रामपाल या फिर दिलीप तिर्की। सही उत्तर क्या होना चाहिए? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, दिलीप तिर्की। ये 1998 में एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक विजेता रहे हैं और ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी पूर्व हॉकी प्लेयर को अध्यक्ष चुना गया है, किसका? हॉकी इंडिया का। ठीक है, अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, which article of the Constitution of India directs the state to secure a social order to promote the welfare of the people? Hindi में क्या बोल रहा है क्वेश्चन? भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य के, ये के है, राज्य को लोगों के कल्याण को बढ़ावा देने के लिए एक सामाजिक व्यवस्था सुरक्षित करने का निर्देश देता है? ऑप्शंस हैं आर्टिकल 42, आर्टिकल 44, आर्टिकल अड़तीस, अड़तीस, थर्टी एट या आर्टिकल 45। क्या होना चाहिए सही जवाब?
इसका सही आंसर है ऑप्शन सी आर्टिकल 38। ये क्या करता है? सामाजिक व्यवस्था सुरक्षित करता है लोगों के कल्याण को बढ़ावा देने के लिए। आर्टिकल 42, 44 और 45 क्या होगा इसमें, आप इसको कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और ये सारे आर्टिकल किससे रिलेटेड है ये भी आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। चलते हैं अगले प्रश्न पे, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 6, Jat and Sawar is related to which of the following administrative system? Hindi में देखते हैं, जात और सवार निम्नलिखित में से किस प्रशासनिक प्रणाली से संबंधित थे? ऑप्शंस हैं इक्तादारी सिस्टम, मनसबदारी सिस्टम, जमींदारी सिस्टम या फिर है जोतदारी सिस्टम। क्या होना चाहिए सही आंसर बताएंगे आप लोग, सोचिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी मनसबदारी सिस्टम। ये मनसबदारी प्रथा, मनसबदारी प्रणाली किसके टाइम चलती थी? अकबर के टाइम। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, which of the gases reduce the oxygen carrying capacity of the blood? यानी निम्नलिखित में से कौन सी गैसें रक्त में ऑक्सीजन ले जाने की क्षमता को कम कर देती हैं? ऑप्शंस हैं nitros, night, nitrous oxide, carbon monoxide, carbon dioxide, nitric oxide. क्या होना चाहिए सही आंसर बताइए, सोचिए, दिमाग लगाइए। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी कार्बन मोनोऑक्साइड। जो कार्बन मोनोऑक्साइड होती है इसको मीठा जहर भी बोलते हैं। जैसे कि कभी सुना होगा तुम लोगों ने, आप लोगों ने, कि बंद कमरे में न्यूज में आता है कि बंद कमरे में मजदूरों ने अंगीठी जलाई, सोते रहे और सोते ही रह गए। यानी कि आप सोते रहेंगे, बंद कमरे में हीटर जला लिया, अंगीठी जला ली, ये क्या करती है, और जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है इसको धीरे धीरे कार्बन मोनोऑक्साइड में चेंज कर देती है और आप जैसे सोते हैं तो सोते ही रह जाएंगे, फिर कभी नहीं उठेंगे। इस, इसलिए इन बातों का ध्यान रखिए कि सर्दियों में ये गलतियां हमसे नहीं होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। In which fort of Rajasthan were Kshatriyas built in honor of Jaimal and Kalla, knights who in the year 1568 Emperor Akbar gave up his life in the siege of?
क्वेश्चन क्या है हिंदी में? राजस्थान के किस किले में जयमाल और कल्ला शूरवीरों के सम्मान में छतरियां बनाई गई थी, जिन्होंने वर्ष 1568 में सम्राट अकबर की घेराबंदी में अपने प्राण त्याग दिए थे? ऑप्शंस क्या हैं? Amer fort, Chittorgarh fort, Ranthambore fort या फिर कुंभलगढ़ फोर्ट। क्या होना चाहिए ऑप्शन? क्या आंसर होना चाहिए? इसका सही आंसर होगा चित्तौड़गढ़ फोर्ट या चित्तौड़गढ़ का किला। क्या हुआ था इसमें? अकबर ने चित्तौड़गढ़ पे इन्वेजन किया था, तो फिर जो दो, दो क्षत्रिय थे जयमाल और कल्ला, इन्होंने किले की घेरेबंदी में अपने प्राण त्याग दिए थे। इस वजह से इनके याद में उस किले में छतरियां बनाई गई थी। अगले प्रश्न पे चलते हैं। Who was the forerunner of the Bhakti movement centered on Lord Rama? भगवान राम पर केंद्रित, केंद्रित है ये, टाइपिंग मिस्टेक है हल्की सी, भक्ति आंदोलन के अग्रदूत कौन थे? ऑप्शंस हैं जयदेव, स्वामी विवेकानंद जी, रामानंद जी या नामदेव। क्या होना चाहिए इसका आंसर? देखिए राम जी हैं, भगवान राम हैं, तो इन्हीं के राम से रिलेटेड हो जाएगा रामानंद जी। इन्होंने क्या किया था? दक्षिण भारत में भक्ति आंदोलन चल रहा था, उसको ये उत्तर तक लेकर आए थे। तो सिंपल है, राम से राम याद करने में आसानी हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। If the president of India wants to resign, so to who will he he give his resignation? यदि भारत का राष्ट्रपति त्याग पत्र देना चाहे तो वो किसे देगा? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत आसान है, सबको पता होना चाहिए। क्या होना चाहिए इसका आंसर? ये अपना त्याग पत्र देगा vice president of India, Bharat के उपराष्ट्रपति को। अच्छा, एक और चीज, राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाएगा या कौन दिलाता है? जब राष्ट्रपति की नियुक्ति होती है, अभी नियुक्ति किसकी हुई है? द्रौपदी मुर्मू जी की। शपथ किसने दिलाई होगी इनको? जो होता है भारत का मुख्य न्यायाधीश। ये क्या करता है? ये भारत के राष्ट्रपति को शपथ दिलाता है और ये त्याग पत्र देंगे उपराष्ट्रपति को। और उपराष्ट्रपति किसको अपना त्याग पत्र देता है? ये देगा राष्ट्रपति को।
त्यागपत्र। गॉट इट? अगले क्वेश्चन पे चलें। The form of metal oxide is, धातु ऑक्साइड का स्वरूप डैश होता है, यानी स्वरूप किस प्रकार का होता है धातु ऑक्साइड्स का? न्यूट्रल यानी तटस्थ, ऑर्गेनिक, कार्बनिक, जनरल यानी सामान्य या फिर एसिडिक। क्या होना चाहिए? इसका सही आंसर है जनरल, सामान्य होता है। ना ही कार्बनिक होगा, ना ही न्यूट्रल होगा, ना एसिडिक होगा, ना क्षारीय होगा, इसका सामान्य होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। Who was the first Mughal emperor in India? बहुत आसान क्वेश्चन है। भारत का प्रथम मुगल सम्राट कौन था? सबको पता होना चाहिए, बहुत आसान है। भारत का पहला मुगल सम्राट बाबर था। कहाँ से आया था ये? उज्बेकिस्तान। उज्बेकिस्तान से इन्होंने भारत पे इन्वेजन किया था। 1526 में बाबर की पानीपत की लड़ाई हुई थी। किसके साथ में? इब्राहिम लोदी। यहीं से भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना हुई 1526 से। अगले प्रश्न को देखते हैं। Tsunami is caused by dash. Tsunami dash के कारण होती है या किसके कारण होती है? ऑप्शंस देखिए। Throwing water on the shore by strong winds, तेज हवाओं द्वारा पानी को तट पर फेंकना। लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर, निम्न वायुमंडलीय दाब। अंडर वाटर वॉल्केनिक एक्टिविटी, पानी के नीचे ज्वालामुखी गतिविधि, या sudden breaking of underground rocks, भूमिगत चट्टानों का अचानक से टूटना। क्या होना चाहिए इसका आंसर? देखिए, ज्वालामुखी क्रिया जो होती है ये तो एक अर्थ सरफेस पे होती है, और जो पानी के अंदर का भाग होता है यहाँ भी ज्वालामुखी पर्वत पाए जाते हैं। जब ये फूटते हैं तो जो पानी होता है तेजी के साथ जो होता है ये किनारों से टकराता है। इस क्रिया को सुनामी बोलते हैं, और सुनामी जो है एक जापानी शब्द है, ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। Where is Vivekananda's rock memorial located? Vivekananda rock memorial कहाँ स्थित है? ऑप्शंस लद्दाख, कन्याकुमारी, अंडमान या फिर श्रीनगर। कहाँ होना चाहिए? ये इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी कन्याकुमारी। कन्याकुमारी में समुद्र का जो एरिया है वहां पे एक रॉक है, उस पे बोला जाता है कि विवेकानंद जी जो है वो ध्यान लगाया करते थे, तो इस रॉक को मेमोरियल के रूप में स्थापित किया गया है। अगले प्रश्न को देखते हैं। What is the process of pollination by birds called? पक्षियों द्वारा परागण की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? ऑप्शंस हैं ऑटोगैमी, ऑर्निथोफिली, एनिमोफिली या फिर एटमोफिली। क्या होना चाहिए आंसर? देखिए इसका सही उत्तर है ऑर्निथोफिली। पक्षियों द्वारा परागण होता है। जब पक्षी किसी फूल फल पे बैठते हैं तो उनके पैरों में उनके बीज चिपक जाते हैं और ये डिस्प्लेस होते हैं दूसरी जगहों पे, फिर वहां पे उस तरह के पेड़ पौधों का उत्पन्न होना होता है। अगले प्रश्न को देखते हैं। लूर नृत्य is the traditional folk dance in dash performed by the women of the state. लूर नृत्य एक पारंपरिक लोक नृत्य है जिसे डैश राज्य की महिलाओं द्वारा किया जाता है। कहाँ की महिलाओं द्वारा किया जाएगा ये? हरियाणा, मध्य प्रदेश, पंजाब या बिहार। क्या होना चाहिए इसका? देखिए सही आंसर होगा हरियाणा। ये क्या होता है? वसंत के आगमन पर यह नृत्य किया जाता है, वसंत के आगमन पर। और जो लूर है, लूर, इसका सीधा मतलब होता है लड़कियां। हरियाणा की जो भाषा है लूर लड़कियों से संबंधित है और लूर नृत्य भी हरियाणा में मनाया जाएगा, याद रहेगा। अगला क्वेश्चन देखें। A comparison between women and man is written by dash. A comparison between women and man के द्वारा लिखी गई, यानी किसके द्वारा लिखी गई? चेतन भगत, ताराबाई शिंदे, विक्रम सेठ या पंडित रमाबाई। क्या होना चाहिए इसका सही उत्तर? हम्म इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी ताराबाई शिंदे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। In which of the following state of India Ambubachi Mela is held every year? Bharat के निम्नलिखित में से किस राज्य में अंबुबाची मेला लगता है? बहुत ही फेमस मेला है, शायद पता होगा सभी को, मुझे नहीं लगता किसी को नहीं पता होना चाहिए। क्या होना चाहिए सही उत्तर इसका? ऑप्शन ए असम। असम में एक मंदिर है कामाख्या देवी मंदिर, वहां पे ये मेला लगता है, अंबुबाची मेला। बहुत आता है प्रश्न में, बहुत ज्यादा पूछा जाने वाला सवाल है ये, दिमाग में रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, in which of the following state Hoysaleswara temple is located? Question है, होयसलेश्वर मंदिर निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? क्या होगा बताइए? तमिलनाडु, ओडिशा, वेस्ट बंगाल या कर्नाटका? क्या होगा सही उत्तर? इसका सही उत्तर होयसलेश्वर कहाँ है? और आप लोग प्लीज वीडियो को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें चैनल को, प्लीज हमसे जुड़े रहें आगे की तैयारी के लिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी कर्नाटका। होयसलेश्वर, और जो होयसलेश्वर थे, होयसल थे, ये शैव भक्त थे, तो होयसल मंदिर भी होगा, ये शिव से रिलेटेड होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which organization is running the Pradhan Mantri Vaya Vandana Yojana of the Government of India? Hindi में देखते हैं क्वेश्चन, भारत सरकार की प्रधानमंत्री वय वंदना योजना का संचालन कौन सा संगठन कर रहा है? प्रधानमंत्री, शॉर्ट में इसको ऐसे भी लिखा जाता है, वय वंदन योजना, पीएमवीवीवाई। क्या होगा इसका उत्तर? देखिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी एलआईसी। क्या है इसके तहत? जो देश के वरिष्ठ नागरिक हैं, हमारे देश के जो वरिष्ठ नागरिक यानी सीनियर सिटीजन्स हैं, उनको पेंशन उपलब्ध कराना है। तो ये पेंशन उपलब्ध कौन कराएगा? एलआईसी कराएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, As per a statement by Union Minister Jitendra Singh, India's healthcare industry is expected to grow to hit fifty billion dollar in size by which year? Question है, केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह के अनुसार भारत के स्वास्थ्य सेवा उद्योग के किस वर्ष तक बढ़कर 50 अरब डॉलर होने की उम्मीद है? <clears throat> आंसर ऑप्शंस हैं 2025, 2023, 2027 या 2030 तक। किस वर्ष तक होने की उम्मीद है? इसका देखिए सही उत्तर है ऑप्शन ए 2025 तक उम्मीद है, ऐसा अंदाजा लगाया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which telecom company subsidiary Nxtra Data Limited Nextra Data Limited is going to deploy fuel cell technology in Karnataka. Hindi में देखते हैं, किस टेक्नोलॉजी कंपनी की सहायक company Nextra data limited Karnataka में फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी को तैनात करने जा रही है? कौन सी कंपनी होगी? ऑप्शंस हैं रिलायंस, भारती एयरटेल, बीएसएनएल, वोडाफोन, आइडिया। क्या होना चाहिए? देखिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, भारती एयरटेल। ठीक है, इसकी सब्सिडियरी कंपनी है नेक्स्ट्रा, जो कि कर्नाटक में फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी को स्थापित करने जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which day is celebrated as the International Day of Democracy? किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र के रूप में मनाया जाता है? लोकतंत्र के रूप में मनाया जाता है 15 अगस्त को, 11 जुलाई को, 15 जून को या 15 सितंबर को? क्या होगा आंसर इसका? देखिए 15 अगस्त तो सभी जानते हैं क्या होता है। 11 जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे होता है, विश्व जनसंख्या दिवस। 15 जून को क्या होगा ये देख के बताएंगे। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, 15 सितंबर को जो होता है इंटरनेशनल डे ऑफ डेमोक्रेसी, सभी लोग स्टेटस पे लगाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which state government has launched the ART uh, dispensation center in his six central jail? किस राज्य सरकार ने अपनी छह केंद्रीय जेलों में ART dispensation centre launch किए हैं? ऑप्शंस हैं असम, झारखंड, महाराष्ट्र या केरला। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए असम। असम सरकार ने क्या किया है? ART dispensation centre launch किए हैं। इसमें क्या होगा? जो HIV पॉजिटिव कैदी होते हैं या जेल, जेल होते हैं उनको थेरेपी दी जाएगी, एंटी रेट्रो वायरस थेरेपी, ये इसका नाम है ART का। और ये थेरेपी HIV पॉजिटिव कैदियों को दी जाएगी और ये योजना शुरू की है असम सरकार ने। ठीक है, अगला प्रश्न देखें, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Last question, Lezim dance form is characteristics of which of the following states? Lezim नृत्य शैली निम्नलिखित में से किस राज्य की विशेषता है? ऑप्शंस हैं कर्नाटका, बिहार, महाराष्ट्र या गुजरात।
देखिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी महाराष्ट्र। लेजिम नृत्य शैली है जो ये गणेश उत्सव के दौरान मनाई जाती है। तो लेजिम जो है, आपको बताना है कि महाराष्ट्र में और कौन-कौन से फोक त्योहार मनाए जाते हैं, कमेंट्स करिए। और जिन लोगों ने वीडियो को नहीं सब्सक्राइब किया है हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करें। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।